Hello guys, welcome back to our YouTube channel pharma lectures. आज की वीडियो में हम जानेंगे nitrofurantoin Tablet के बारे में, जिसमें हम जानेंगे nitrofurantoin Tablet को हम किस कंडीशन में यूज़ करते हैं, यानी कि उसके यूजेस क्या हैं। फिर हम जानेंगे कि वो किस किस ब्रांड नेम से मार्केट में अवेलेबल है। फिर उसका डोज जानेंगे कि हमें एवरेज उसका डोज कितना लेना चाहिए किसी अडल्ट को या फिर किसी बच्चे को। फिर जानेंगे कि हम अगर ओवरडोज लेते हैं nitrofurantoin Tablet का तो हमें क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। और लास्ट में जानेंगे उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस कि किस किस कंडीशन में उसका यूज़ नहीं करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले जो nitrofurantoin Tablet होती है वो एक एंटी माइक्रोबियल एजेंट होती है, यानी कि वो माइक्रोबियल ग्रोथ को, माइक्रोब्स से जो होने वाले इन्फेक्शन हैं उन्हें ठीक करने का काम करती है। Nitrofurantoin Tablet को हम यूरिनरी एंटीसेप्टिक भी कहते हैं, क्योंकि ये हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन यानी कि ब्लड में नहीं जाता, बल्कि हमारे जो किडनी की ट्यूब्यूल्स हैं, रीनल ट्यूब्यूल्स जिन्हें हम कहते हैं, वहीं पे रहकर हमारे इन्फेक्शन को ठीक करने का काम करता है माइक्रोब्स को किल करके। अब जान लेते हैं कि किन किन कंडीशंस में हम इसका यूज़ कर सकते हैं, यानी कि nitrofurantoin Tablet के यूजेस क्या क्या हैं। सबसे पहले हम यूज़ कर सकते हैं इसे यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में, प्रोफाइलैक्सिस यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस में, और यूज़ कर सकते हैं अनकॉम्प्लिकेटेड यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस में, जिसमें हमें क्या क्या सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि यूरिनेशन हमें बार बार आता है, बार बार यूरिन आता है, यूरिनेशन करते वक्त हमें जलन होती है अपने प्राइवेट पार्ट पे, और एब्डोमिनल पेन यानी कि स्टमक पेन भी होता है। अब जान लेते हैं कि किस किस ब्रांड नेम से nitrofurantoin Tablet मार्केट में अवेलेबल है। तो सबसे पहले जो ब्रांड है वो है निफ्टाज, मार्टिफर, यूरिबिड, नाइट्रोफर और निफ्ट्रान और नाइट्रोबैक्ट। इसके अलावा भी आपको ये मार्केट में और नाम से मिल सकती है, पर ये जो जनरल जिन कॉमनली नाम से ये मार्केट में अवेलेबल होती है हमने वो बताए हैं। अब जान लेते हैं कि हमें कितना डोज इसका लेना चाहिए। तो सबसे पहले तो जो डोज है हम एक नॉर्मल हेल्दी पर्सन के लिए बता रहे हैं। हर एक इंसान की जो बॉडी की फिजियोलॉजिकल कंडीशन है वो डिफरेंट होती है, तो इसीलिए आप टैबलेट को लेने से पहले किसी डॉक्टर्स को पहले ही कंसल्ट कर लें। जो नॉर्मल डोज होता है, आप दिन में इस टैबलेट का यूज़ दो बार कर सकते हैं। खाना खाने के बाद, सुबह खाना खाने के बाद इसकी एक टैबलेट ले सकते हैं और शाम को भी खाना खाने के बाद एक टैबलेट ले सकते हैं। चार से पाँच दिन तक आप इसी तरीके से इसका यूज़ करेंगे तो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस आपका ठीक हो जाता है। फिर जान लेते हैं कि अगर आप इसका ओवरडोज लेते हैं तो आपको क्या-क्या परेशानी हो सकती है। सबसे पहले तो आपको नोजिया हो सकता है, डायरिया हो सकता है, डिजीनेस हो सकती है, नमनेस, हेडेक और फीवर हो सकता है।
अब जान लेते हैं कि इसके क्या क्या कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हैं, मतलब हमें किन कंडीशंस में nitrofurantoin Tablet का यूज़ नहीं करना है। तो ऐसे पेशेंट इसका यूज़ बिल्कुल ना करें जिन्हें किडनी या फिर लीवर से रिलेटेड कोई भी डिजीज़ हो, कोई भी डिसऑर्डर हो, वो इसका यूज़ ना करें। ऐसी लेडीज़ nitrofurantoin Tablet का यूज़ ना करें जिनके दो से तीन महीने के बाद ही डिलीवरी होने वाली हो, वो इसका यूज़ ना करें। एनीमिया के पेशेंट्स nitrofurantoin Tablet का यूज़ करने से बचें जिनके अंदर बॉडी में खून की कमी हो। ऐसे पेशेंट्स nitrofurantoin Tablet का यूज़ ना करें जिन्हें एलर्जी हो nitrofurantoin से। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए किसी भी मेडिसिन के बारे में और नॉलेज गेन करने के लिए हमारे चैनल Pharma lectures को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।